हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तो आप सभी का आप के यूट्यूब चैनल गौतम अस्टेडी एड़ा पे बहुत-बहुत स्वागत है तो दोस्तो आज तारीक है 13 जुलाई 2020 तो 13 जुलाई 2020 से जितने भी करेंट अफेर्स के इंपोर्टेंट कोस्चन बनते हैं मैंने आपके लिए लाया है अगर आपको इस वीडियो का पीडिएप चाहिए तो नीचे डिस्क्रीप्शन बोक्स में पीडिएप का लिंक दिया है वहाँ जाकर के आप पीडिएप डाउलोड कर सकते हैं और दोस्तों वीडियो के लास्ट में मैंने एक कोस्चन रखा है उसका एंसर आप कमिट बोक्स में बताईएगा कोस्चन करेंट अफिर से ही रिलेटेड है चलिए देर ना करती है आज क्लास को स्टार्ट करते हैं कोस्चन नमबर एक देखते हैं हाली में भारतिय सेना ने जवानों को निर्देश दिया है कि वे फेस्बुक टिक टॉक सहीत कितने एप हटाएं तो दोस्तों आपका एंसर होगा ओप्शन B 89 एप्स दोस्तों भारतिय सेना ने जवानों को निर्देश दिया है कि फेस्बुक टिक टॉक समेथ 89 एप को हटाने का चली महत्पुन पांट जान लेते हैं भारत सरकार द्वारा देश में सभी के लिए 69 चीनी एप्स पर परतिबंद लगाने के बाद भारतिय सेना ने सेनिकों और अधिकारियों से अपने अस्मार्ट फोन से 89 एप्स हटाने के लिए कहा है रिपोर्ट सबसे पहले न्यूज एजेंसी ए एन आई से आई है एजेंसी ने बुधवार को 89 एप्स की पूरी सूची पोस्ट की विशेश रूप से इस सूची में चीन मूल के सिर्फ फेस्बुक टिंडर इंस्टाग्राम जैसे एप्स सामि चलिए अगला कोश्चन देख लेते हैं को कोश्चन नमबर दूसरा है हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार 2018 में सबसे ज्यादा अफिम किस देश में जब की गई है कोश्चन इंपोर्टेंट है अस्टार मार्क लगा लिजिएगा दोस्तों और ऐसे ही मिलते रहेंगे तो आपका एंसर हो जाएगा ओप्शन सी इरान इरान जो है 2018 में सबसे ज्यादा अफिम जब्त की गई है दोस्तों इरान में अब आए इरान के बारे मैं आपको बता देता हूँ जिसका रधानी है तेहरान मुद्रा है इरानियन रियाल और राष्टपति है हसन रूहानी चलिए ब्रिटेन भी देख लेते हैं जिसका रधानी है लंदन ब्रिटेन के परधान मंत्री है बोरिस जोंसन और मुद्रा है पॉंड अश्टरलिंग चलिए चीन देख लेते हैं जिसका रधानी बिजिंग इवान इसका मुद्रा है और राष्टपति है चीन कोश्चन नमबर तीसरा है, हाल ही में लगजरी राइड के बरांड अमबेश्टर के रूप में किसे नियूक्त किया गया है? तो आपका एंसर होगा, option D, सुखबीर सिंग, दोस्तों सुखबीर सिंग जोकी एक बॉलीवूड सिंगर है, यह आपके सामने है, सुखबीर सिंग, जिन्हें लगजरी राइड का नया बरांड अमेश्टर नियूक्त किया गया है, तो दोस्तों लगजरी राइड, प्री स्व में साइन किया है, अब आएए option की भी बात कर लेते हैं दोस्तों, तो option में है बिराट कोली, जो की MPL, मोबाइल, प्रीमियर, लिक्त के भी ब्रांड अमेश्टर हैं, उबर इंडिया, अमेरिकन टूरिस्टर, पंजाब नेशनल बैंक, BASF, MRF, Google, DO के ब्रांड अमेश्टर ह देख लेते हैं, रोहित सर्मा, जो की हाली में IIFL के ब्रांड अमेश्टर नियुक्त किये गए हैं, और IIFL का पुल्फरम होता है, इंडिया, इंफो लाइन, फाइन, लिमिटेट, और दोस्तों, सलमान खान जो है, वो भारत पे, पेपसी, एंड रियल मी के ब्रांड अमेश् कुश्चन देख लेते हैं, इतना जनकारी काफी है, कुश्चन नमबर चवथा है, हाली में किस देश ने DD न्यूज को छोड़कर सभी भारतिये समचार चैनलों के प्रसारन पर परतिबंध लगा दिया है, तो आपका एंसर होगा ओप्शन ए दोस्तों, भारत का पड़ोसी नेपाल, दोस्तों नेपाल ने DD न्यूज को छोड़कर भारत के सभी चैनलों पर परतिबंध लगा दिया है, नेपाल में केबल ओपरेटरों ने सभी नीजी भारतिये समचार चैनलों को प्रसारित करना बंद कर दिया है, भारत के राष्टिये समचार नेटबर्थ अलोचना के बाद बिदेशी चैनल वितकरों मल्टी सिस्टम ओपरेटर्स द्वारा अंतिम निर्णे लेने के बाद गुरुवार को यह परतिबंध लागो किया था, नेटिजेंस ने कहा कि समचार कवरेज ने खराब रोसनी में नेपाली नेपाली नेतरितु को चितरित कि अब चलिए नेपाल का बात आए तो नेपाल के बारे में बता देता हूँ, नेपाल जिसकरा धानी है काठमांडू, मुद्रा है नेपाली जरुफिया और राश्पती है बिद्या देवी भंडारी और परधान मंत्री है केपी सर्मा ओली, चलिए ओप्सन देख लेते हैं, जिन के बारे में तो मैंने आपको पिछले कोशन में बता दिया है, चलिए भुटान देख लेते हैं, जिसकरा धानी है थिम्पू, मुद्रा है भुटानिस नगुल्टरम, राश्पती है लोटेश रिम, चलिए बंगलादेश देख लेते हैं, जिसकरा धानी है धाका, बंग्रादेश के राष्टपती हैं अब्दुल्हामित परधानमंत्री हैं सेख हसीना चलिए नेस्ट कोस्चन की ओर चलते हैं जो की कोस्चन नमबर पांच बा है हाल ही में Microsoft इंडिया ने किसे कारीकारी निदेशक के रूप में न्यूप किया है तो आपका एंसर हो जाएगा अप्शन बी नवतेज बल दोस्तों नवतेज बल को Microsoft इंडिया के द्वारा कारीकारी निदेशक के रूप में न्यूप किया गया है चलिए महत्पुन पॉंट में थोड़ा देख लेते हैं नवतेज बल आईरन बुड इंस्टिचूट के CEO और प्रबंधक निदेशक हैं व दोस्तों ब्रजेंद्र नवनीत दोस्तों ब्रजेंद्र नवनीत हाल ही में WTO वर्ल्ड ट्रेड और्गनाजेशन में भारत के नए राजदूत बने हैं और दोस्तों सुसील सिंगल जोकि पापुवा निवगिनी में भारत का अगला राजदूत अगला उच्चायुक्त नि question number 6 है हाली में किस राज्य में भारत की पहली राज्य अस्तरिय ये लोक अदालत शुरू हुई है तो आपका answer हो जाएगा option B 36 गढ़ दोस्तो 36 गढ़ में भारत की पहली राज्य अस्तरिय लोक अदालत शुरू हुई है चलिए महत्पुन पांट में जान लेते हैं थोड़ा 36 गढ़ ने राज के उच नयायाले द्वारा देश की पहली राज्य अस्तरिय ये लोक अदालत के आयोजन और वीडियो कॉनफरेंसिंग के माध्यम से आपसी समझोते के माध्यम से मामलो को हल करके लगबग 270 मामलो का निप्टारा करने के साथ चल रहे हैं चल रहे COVID-19 महामारी के समय एक नया मिल का पत्थर अस्ताफित किया है चलिए 36 गढ़ का बात आया तो 36 गढ़ के बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ यह आपके सामने आगए 36 गढ़ जिसकर अधानी है नया राइपूर अब नया राइपूर का नाम बदल करके कर दिया गया है अटल नगर आपको डिस्किप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जागा नेम चेंज से या तो आई बटन पे भी आपको लिंक दिया है वहाँ से अगर के आप देख सकते हैं मुख मंत्री है भूपेस बगेल राजपाल है अनुसुया उईके राज उच नयाले है बिलासपूर में जीलो की संख्या 16 विधान सभास सदस्योग संख्या 90 लोक सदस्योग संख्या 11 राज सदस्योग संख्या 5 है चलिए 36 गड़ का राष्ट्य उद्यान देख लेते हैं 36 गड़ के पहले मुख मंत्री थे अजीत जोगी जिनका निधन हो गया है हाली में 36 गड़ को धान का कटोरा कहा जाता है और ये कुश्चन बीबी आई है और एक्जाम में 1000 बार भी रिपीट हो चुका है 36 गड़ से होकर के करक रेखा भी गुजरता है और ऐसे तो करक रेखा जो है भारत के कुल आठ राज्यों से होकर के गुजरता है वो है आपका पस्चिम बंगार जारखंड मध्यपरदेश राजस्थान गुजराथ 36 गड़ त्रिपूरा और मिजोरम और दोस्तों मैं आपक की भी बात कर लेते हैं ओप्सन में है महराष्ट जिसका रधान यह मुंबई मुखमांत्री है उधर ठाकरे गवर्नर भगत सिंग खुशियारी और जीलो की संख्या है 35 बिधान सभा 28 बिधान परिशद 78 लोग सभा 48 और राज सभा 19 है चलिए पंजाब देख लेते हैं जिस गुश्चन का कोश्चन देख लेते हैं जोकी कोश्चन नंबर सात्वा है हाल ही में सिंगापुर की फिर से परधान मंत्री पद का चुनाव किसने जीता है तो आपका एंसर हो जाएगा ओप्शन C दोस्तो, ली सियन लूंग ली सियन लूंग जोस्तो यह आपके सामने है, जो कि सिंगापुर के फिर से परदान मंत्री न्यूट किये गए है ली सिंग लूंग, चलिए सिंगापुर के बारे में मैं आपको बता देता हूँ, जिसका रधानी है सिंगापूर सिटी और मुद्रा है सिंगापूर डॉलर और परधान मंत्री तो आपके सामने है यह देखिए ली सियन लूंग चलिए नेश्ट कोश्चन देख लेते हैं कोश्चन नमबर आठवा है हाली में किस देश में 2018 में बागो पर किया गया सर्वे गिनिज वर्ड रिक 2018 में बागो पर किया गया सर्वे को गिनिज वर्ड डिकोर्ड में दर्च कर दिया गया है चलिए महत्पुन पंट जान लेते हैं अखिल भारतिय बाग अनुमान 2018 के चोथे चक्र ने दुनिया के सबसे बड़े कैमरा ट्रैप वन ने जीव सर्वे चन के लिए गिनिज रिकोर्ड में परवेश किया है नविंतम जनगना के अनुसार भारत में अनुमानित 2967 बाग वैस्विक बागो की अबादी का लगभग 75% है भारत ने पहले ही 2022 के लच्छ वर्ष से ठीक पहले 2010 में सेंट पिट्सबर्ग में बनाए गए बागो की संखिया दो गुनी करने क अपने संकल्प को पूरा किया है अब चलिए यहां भारत के बात आया तो भारत के बारे में आपको बता देता हूं भारत जिसका रधानी है नई दिल्ली राश्टपती है रामरात कोबिंद उप राश्टपती है बैंकेया नैंडू और परधान मंत्री है नरेन मोदी अब अब चलिए अमिरका के बारे में आपको बता देता हूं जिसके रधानी है केब टान या प्रिटोरिया बुद्रह सौथ अफ्रिकन रांड़ राश्टपती है स्रील राommes खोसा चलिए अमिर्का के बारे मने तो मैं आपको पिष्ला कोष्टन में बता ही दिया है चलिए next question द अग्यागा लिजीगा दोस्तों किस देश के सोध टीम ने विष बैंक का डेपलप्मेंट मार्केटक्लेस पुरसकार जीता है तो आपका एंसर हो जाएगा ओप्शन D, कमबोडिया, कमबोडिया देश है दोस्तों जो की विश्ट बैंक का डेवलप्मेंट मार्केट प्लेस पुरसकार जीता है KHANA, Center for Population Health Research की एक सोध टीम ने 24 घंटे के लिंग अधारित हिंसा प्रतिकिरिया और कमबोडिया में महिला मनुरंजन कारेकरताओं के लिए विश्ट बैंक समुह और योन हिंसा अनुसंधान की पेसकस के लिए वाटसब चेट लाइन को लागू करने के लिए पुरसकार जीता है अब चलिए यहां विश्ट बैंक का बात आ है तो इसके बारे में भी जान लेते हैं जिसका रधानी है वर्ल्ड बैंक जिसका हेट क्वाटर है वासिंगटन डिसी यूएस में और अस्थापना किया गया था जुलाइ उनीस सो चवालिस को और मेंबर है एक सो नवासी कंट्री और डिरेक्टर बरतमान समय में डेविड मालपास चलिए कमबोडिया के भी बात कर लेते हैं कमबोडिया जिसका रधानी है फोम पेन मुद्रा है कमबोडियन रियाल परधान मंत्री है हुन सेन चलिए ब्राजिल देख लेते हैं जिसका रधानी है ब्राजिलिया मुद्रा है ब्राजिलियन रियाल और अराष्टपति है जैर बोल्सो नारो चलिए next question देख लेते हैं जो कि आज का आखरी और last question है question number 10 हाली में किस राज ने pure force your अभियान शुरू किया है और ये question भी आपको important है अश्टार मार्क लगा लिजिएगा pure force your अभियान किस राज सरकार ने शुरू किया है चलिए तो आपका answer लो जाएगा option B राजस्थान के द्वारा शुरू किया गया है pure force your अभियान राजस्थान राज सरकार ने दूद और उसके उत्पाद को दूद और उसके उत्पादों की सुद्दा सुनिश्चित करने के लिए एक सप्ताव का अभियान pure force your शुरू किया है यह अभियान 8 जुलाई से 14 जुलाई 2020 तक चलेगा अभियान के तहट संभाग अस्तर पर उपलब्ध खाद परिच्छन परियोग साला में परिच्छन के लिए दूध और डेरी उत्पादों के नमूने एकत्र किये जाएंगे खाद सुरच्छा अधिकारियों द्वारा दैनिक अधार पर नमूनों की जनकारी खाद सुरच्छा अधिकारियों द्वारा परदान की जाएगी आपको बता दूँ कि हाली में राजस्थान राज सरकार ने राज कॉसल पोर्टल का भी शुरुआत किया था चलिए राजस्थान के बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ जिसकर धानी है जैपूर जैपूर को पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है चलिए पंजाब का बात कर लेते हैं दोस्तों पंजाब जिसकर धानी है चंडीगण, मुखमंत्री है अमरिंदर सिंग, राजपाल है विपी सिंग बदनो, जीलो की संखिया है 17, बिधान सभा 117, लोग सभा 13 और राज सभा 7 चलिए दोस्तों मैंने आपके लिए जो लाश्ट में कुश्चन लाया था जिसका एंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है यह कुश्चन आपके सामने है हाली में किसने मध्य परदेश में एसिया के सबसे बड़े सोलर प्लांट का अनाबरन किया है आपके सामने चार ओप्सन है नरेन मोदी, अमीत साह, राजनात से ही, निर्मला सिता रमान आप इसका एंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो तब मुझे पता चलेगा कि आप वीडियो देख रहे हैं जो जो कमेंट कीजिएगा पता चल जाएगा कि वो आप वीडियो देखे है और मध्य पर्दिश के बारे में भी अगर आप कुछ जानते होंगे तो भी कमेंट कर दीजिएगा थैंक्यू दोस्तो अपना ख्यार रखिएगा कुरोना बारेस से बचे रहिएगा